नवश्कार मैं हूँ सूक्रदी रोय चैटर जी और वोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है इस साल का पहला सूरिग्रहन 30 एप्रिल 2022 को भारत के समया अनुसार मदिरात्री को 12 बचकर 15 मिनट एक शुरू होकर सुब़ 4 बचकर 7 मिनट तक रहेगा ऐसे में आएए जानते हैं सूरिग्रहन के दौरान क्या करें और क्या ना करें मदिरात्री सूरिग्रहन होने के बावजूद आप भोजन, पानी, आदि में तुलसी का पत्ता जरूर डाल दें ताकि ग्रहन का नकरात्मक असर उन पर ना पड़े और ग्रहन के बाद आप उनका सेवन कर सके घर के मंदर को इस दोरान ढख दें इस दोरान मंदरों के पट भी बंद रखें ग्रहन के दोरान जादा से जादा वक्त भगवान की आराधना में विताएं इस दोरान सोना और कु उर्जा बढ़ जाती। इसलिए दौरान कोई भी शुब काम ना करें। ग्रहन के दौरान सुवी में धागा डालने की मना ही है। इस दौरान भोजन ना पकाए, ना खाए, काटने च्छीलने का काम ना करें। खास्तोर पर गर्ववती महला इस दौरान चाकू कैची या किसी भी धारदार चीज का इस्तमाल ना करें ना ही ये चीजें हाथ में लें ग्रहण के दौरान यात्रा से बचें ग्रहण के तुरंत बाद आप अपने घर में गंगा जल जरूर छड़कें उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें